गाइस, अब आपके board exam को लेकर बहुत ही कम समय बचे हैं, आपके डेट शीट भी आ चुके हैं। तो अब आपको पढ़ाई कैसे करनी है, किन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देना है और तैयारी कैसे करनी है, रणनीति क्या होनी चाहिए, इन सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर आज की इस वीडियो में बात करेंगे। यह वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट होगा जिन्हें 2021 में board exam देना है, वो कक्षा 10 में हो या फिर 12 में। गाइस, अब आपके board exam को लेकर लास्ट टाइम आ चुका है। यही टाइम डिसाइड करता है कि आपके board exam में कितना परसेंटेज आएगा। आप पूरी साल कड़ी मेहनत के साथ पढ़ाई करो, लेकिन लास्ट समय में इसी टाइम में आकर थोड़ी सी, केवल थोड़ी सी लापरवाही कर दो, पूरी साल की मेहनत पर पानी फिर जाएगा। अगर आप पूरी साल एवरेज पढ़ाई करो, लास्ट में आकर इसी टाइम एक रणनीति के साथ, एक time table के साथ, एक स्ट्रेटजी के साथ अच्छे से पढ़ाई कर लो, आप जो चाहोगे वो परसेंटेज मिल जाएगा। आपका जो भी लक्ष्य होगा वह परसेंटेज आपको प्राप्त हो जाएगा। लेकिन आपको तैयारी करनी पड़ेगी, आपको कड़ी मेहनत करना पड़ेगा। तो कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो कड़ी मेहनत करने के लिए तैयार हैं? अब से आपके board exam को लेकर जितना भी दिन बचा है, आप 50 दिन का रणनीति बनाकर चलिए। 50 दिन जो हम आपको आज रणनीति बताएंगे उसको पूरी तरह से, पूरी ताकत के साथ तैयारी करने के लिए तैयार है। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो अपने से कमिटमेंट करते हैं कि इस 50 दिनों में हम अपनी पूरी जान लगा देंगे, पूरी ताकत लगा देंगे, पूरी जान के साथ पढ़ाई करेंगे। हर एक चीज़ों को जो उन्हें डिस्ट्रैक्ट करता है उन सभी चीज़ों को अपने बगल में रखकर पूरी की पूरी फोकस अपनी स्टडी पे देंगे। जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, क्योंकि कमेंट करने के बाद आप कमिटमेंट कर लोगे अपने आप से कि मुझे अब नहीं करना है, अब पूरी ताकत के साथ पढ़ाई करनी है। और अब आपको पढ़ना कैसे, अब हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहली बात गाइस, अब आपको सभी सब्जेक्ट पर ध्यान देना है। अब समय आ गया है कि अब आपको हिंदी और इंग्लिश को भी साथ लेकर चलना है। यही 50 दिन ऐसे हैं जिसमें आप लोग अगर साइंस से हैं तो आप हिंदी और इंग्लिश को पढ़ सकते हो और अच्छा परसेंटेज ला सकते हो, लेकिन पढ़ने का एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए। हिंदी और इंग्लिश में उन चीज़ों को पहले पढ़िए जो चीज़ें आपको लास्ट समय तक याद रहती हैं, और उन चीज़ों को लास्ट में पढ़िए जो चीज़ें भूलती हैं। पढ़कर तुरंत जाइए, पेपर में लिखकर चले आइए। आपको ये जानना पड़ेगा, वह पहचानना पड़ेगा किन चीज़ों को हिंदी और इंग्लिश में पहले पढ़ा जाता है, किन चीज़ों को लास्ट में पढ़ा जाता है। और हम आपको हिंदी और इंग्लिश की पढ़ने की स्ट्रेटजी जल्दी लेकर आ रहे हैं। शाम को मैं लेकर आऊँगा कि हिंदी इंग्लिश में पहले क्या पढ़ना है आपको, और हम एक एक चीज़ों को कंप्लीट कराते हुए चलूंगा हिंदी और इंग्लिश में। कंप्लीट कराने का मतलब यह है कि हर एक चीज़ों को आपको मैं बताते चलूंगा कि ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये ये इंपॉर्टेंट, आप इसे तैयार कर लीजिए। एक दिन का समय दे रहा हूँ, अगले दिन मैं नया चीज़ दूंगा, मतलब डेली का टास्क दूंगा कि आपको आज का टास्क ये है, ये काम आपको पूरा करना है। बस मेरे डेली के टास्क के साथ आप तैयारी करते चलिए, आपका एक बेहतरीन तैयारी हो जाएगा। आप केवल 10 दिन देकर देखिए, केवल 10 दिन। जैसे मैं डेली का टास्क दे रहा हूं, टास्क कहां पे दूंगा? टेलीग्राम चैनल पे दूंगा। जितने लोग नहीं जुड़े जुड़ जाओ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। इंस्टाग्राम पर नहीं जुड़े तो वहां पर भी जुड़ जाओ, मैं वहां पर भी दे दूंगा, ठीक है। तो आपको मैं डेली टास्क दूंगा, अभी तक मैं नहीं दिया था लेकिन अब से मैं दूंगा। केवल 10 दिन टास्क देकर देखो, आपको लगेगा कि आपके अंदर परिवर्तन आ रहा है, आपको अंदर से ये कॉन्फिडेंस आएगा कि मैं कर सकती हूँ या कर सकता हूँ। बस केवल 10 दिन, 10 दिन बाद आप अपने आप को खुद ही पहचान लोगे मेरे में अंतर है। उन सभी स्टूडेंट से अंतर होगा जो स्टूडेंट नहीं करते रहेंगे। 10 दिन कैसे पढ़ाई करनी है मैं बता रहा हूं, लेकिन यह पढ़ाई आपको पूरे 50 दिनों तक करनी है। 10 दिनों से कुछ नहीं होने वाला। 10 दिनों से आपको ये डिफरेंस मालूम चलेगा कि मैं कहाँ पे था और कहाँ से उठ कर आ गया, आपको ये पता चलेगा कैसे 50 दिनों तक पढ़ाई करनी है। सबसे पहली बात, 50 दिनों तक पढ़ाई करने से पहले आपको एक time table बनाना होगा। time table आपके अनुसार होना चाहिए। वैसे तो काफ़ी स्टूडेंट time table के साथ पढ़ रहे हैं, जो नहीं पढ़ रहे हैं जरूर कमेंट करना। और वैसे मैं आपके लिए एक बेहतरीन time table लेकर आ रहा हूं कल सुबह में। time table देखिएगा, बहुत ही बेहतरीन time table होगा आपकी स्टडी को लेकर। मैं जैसे बताऊंगा वैसे पढ़ाई कीजिएगा। कोशिश कीजिएगा कि 50 दिनों तक उसी time table के अनुसार पढ़ लें। हाँ पढ़ सकते हो, लेकिन आपको हर तरह से अपने दिमाग को हटाकर केवल फोकस करना होगा अपनी पढ़ाई पर, तब आप उस time table के अनुसार पढ़ सकते हो। बहुत ही बेहतरीन time table है आपकी स्टडी को लेकर। मैं कल मॉर्निंग में लेकर आ रहा हूं, जरूर सभी लोग देखना। time table हो गया। time table में सभी सब्जेक्ट को मैं टाइम दिया हूं, हिंदी को भी, इंग्लिश को और कोई भी सब्जेक्ट हो, आपके सभी सब्जेक्ट को मैं इंक्लूड किया हूं। पहली बात। दूसरी बात, अब आपको पूरी किताब पर, पूरी सिलेबस पर फोकस नहीं करना है, केवल फोकस करना है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर। केवल उन्हीं क्वेश्चन पर फोकस करना है जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले होंगे। लेकिन फोकस करने का मतलब यह नहीं कि उस क्वेश्चन को पढ़ना है, उन क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना है। इसीलिए अब हम आपको डीपीपी लेकर आ रहे हैं। डीपीपी जो कि आपको अगले सप्ताह से स्टार्ट हो जाएगा, इस सप्ताह में नहीं, अगले सप्ताह से डीपीपी मैं स्टार्ट कर दूंगा। और सभी स्टूडेंट से मैं करना चाहता हूं, उनका अगर कोई काम बाकी हो अभी, उन काम को कर लो, क्योंकि अगले सप्ताह से मैं डीपीपी दूंगा। डीपीपी आपको करना पड़ेगा। डेली प्रैक्टिस पेपर का दूंगा मैं। मैं सुबह में आपको डीपीपी का क्वेश्चन दे दूंगा टेलीग्राम पर, शाम को मैं डीपीपी क्वेश्चन का सोल्यूशन कराऊंगा, ठीक है। डेली मैं ऐसा करूंगा। इससे क्या होगा, एक बार उन क्वेश्चन को आप अपने से प्रैक्टिस करोगे, शाम को मेरे साथ प्रैक्टिस करोगे, आपकी बेहतरीन तैयारी हो जाएगी। तो आपको अब प्रैक्टिस पे ज़्यादा जोर देना है। काफ़ी ऐसे स्टूडेंट होते हैं, आपको ये देखने को मिलेगा कि आपके कॉलेज में या आपके कोचिंग में कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जो पढ़ने में अच्छे होते हैं, टीचर कोई क्वेश्चन पूछता होगा तो तुरंत बता देते होंगे, लेकिन लास्ट में जब परसेंटेज आएगा तो उनका परसेंटेज कम आएगा। क्यों कम आता है? क्योंकि वह पढ़ते नहीं, पढ़ते हैं, पढ़ते जरूर हैं लेकिन लिखते नहीं है, प्रैक्टिस नहीं करते हैं, उनका प्रेजेंटेशन स्किल सही नहीं होता है। जब तक किसी स्टूडेंट का प्रेजेंटेशन स्किल सही नहीं होगा तब तक उनका कोई परसेंटेज नहीं आएगा। इस बात को ध्यान रखना आप लोग। प्रेजेंटेशन स्किल से ही board exam में परसेंटेज आता है, और प्रेजेंटेशन स्किल एक दिन में सही नहीं होता है।
आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो अभी तक प्रैक्टिस किए होंगे, केवल पढ़े होंगे, प्रैक्टिस तो नहीं किए होंगे। प्रैक्टिस करने का मतलब है कोई क्वेश्चन उसी तरह से लिखना जैसे board exam में लिखना है, और उस क्वेश्चन को अपने टीचर को दिखाना। आप लोग कर सकते हो मेरे साथ। आप डीपीपी के सभी क्वेश्चन को सॉल्व करना, मुझे भेजना, मैं उसमें चेक करूंगा और कोई चीज़ आप गलत तरीके से लिखे रहोगे उसको सही कराऊंगा। आप देख कर लिखना अपनी किताब से, कोई ज़रूरत नहीं, देख कर लिखोगे, आज देख कर लिखोगे, कल अपने से लिखने लगोगे, आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी। और आपकी जो टेस्ट है सभी संडे को टेस्ट होगा आपकी, जब तक board exam नहीं होता तब तक पूरा टेस्ट है अच्छे से, बहुत ही रणनीति के साथ, पूरा सब्जेक्ट का एकदम एक board exam की जैसा आपका टेस्ट होगा। तीसरी बात, टेस्ट की बात हो गई, अब आपको कैसे पढ़ाई करना है सभी सब्जेक्ट को लेकर। देखिए आपके पास जो भी समय है, मैं मानता हूं कि अब आपके board exam को लेकर केवल 50 दिन है। इन 50 दिनों तक कैसे पढ़ाई करना है, आपको डेली 10 क्वेश्चन सॉल्व करना है। सर ये 10 क्वेश्चन कौन से होंगे? जो मैं डीपीपी में दूंगा। आपके डीपीपी में मैं डेली 10 क्वेश्चन दूंगा, उन्हीं 10 क्वेश्चन को डेली करना है। पहले उन 10 क्वेश्चन को करना है। जो स्टूडेंट पहले से पढ़े होंगे वह उन 10 क्वेश्चन को एक घंटे में कर लेंगे। जो स्टूडेंट नहीं पढ़े होंगे उनको वह 10 क्वेश्चन करने में 2 घंटे या 3 घंटे लगेंगे। आप केवल 10 क्वेश्चन डेली सॉल्व कीजिए, आप केवल 10 क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, आपके इस 50 दिनों में कितने क्वेश्चन हो जाएंगे? 500 क्वेश्चन। 500 क्वेश्चन जो कि आपके सिलेबस के होंगे। आपका जो मास्टरमाइंड आता है, जो आपका अनेक प्रकार के मॉडल्स आते हैं, उस मॉडल में भी 500 क्वेश्चन नहीं दिए होंगे ठीक से देखेंगे तो। वह मैं 500 क्वेश्चन जो मैं आपको दिलाऊंगा, यानी दो दस दस क्वेश्चन करके दूंगा, वह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आपके board exam को लेकर। लेकिन आपको यह डिसाइड करना है, आपको यह निश्चय करना है, आप डेली की डेली जो मैं क्वेश्चन दूंगा उसे सॉल्व करोगे या नहीं करोगे। मैं 2-3 दिनों से जो मैं डेरिवेशन इंपॉर्टेंट दे रहा हूँ, काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं कि डेरिवेशन को सॉल्व करते हैं, डेली के डेली डेरिवेशन को सॉल्व करके मुझे telegram पे भेजते हैं। एक विकास बिंद नाम के स्टूडेंट है, उन्होंने काफ़ी क्वेश्चन को सॉल्व करके भेज दिया, एक दो क्वेश्चन उन्हें नहीं आ रहा है, मैं उसको बता दूंगा आकर यहाँ पे, टेंशन मत लेना। लेकिन आप लोग इसी तरह से डेली के डेली सॉल्व करके भेजोगे, अगर आप लोग साथ देकर अच्छे से पढ़ोगे तो पढ़ाई हो जाएगी। अगर आप किसी बैच वैच के चक्कर में पड़े, अभी बहुत से लोग आएंगे, कोई इस बैच के नाम से, कोई अलग अलग नाम से बैच आपको बेचेगा। ध्यान देना, बैच में कितना पैसा लेते हैं ये मैटर नहीं लगता है, मैटर यह रखता है कि आपके आने वाले 50 दिन बर्बाद न हो जाए। आप किसी बैच के चक्कर में बचकर आपकी तैयारी हो रह न जाए, ये दिक्कत आती है। यह अंतिम समय, इस समय आपको अपने से पढ़ना चाहिए। हाँ, मैं आपको बता दूंगा पढ़ना क्या है। पढ़ाई आपको अपने से करनी है, प्रैक्टिस आपको अपने से करना है। एक क्लास में काफ़ी स्टूडेंट बैठे होते हैं, आपको मालूम है ना, क्लास में कुल बहुत से स्टूडेंट बैठे होते हैं, लेकिन क्लास में वही स्टूडेंट टॉप करता है जो सेल्फ स्टडी करता है, जो अपने से ज़्यादा प्रैक्टिस करता है। आपको भी अपने से पढ़ना होगा। हाँ, उन चीज़ों को मैं बताने के लिए तैयार हूँ जो चीज़ें आपको नहीं आएंगी, जो चीज़ें याद होने में समस्याएं आएंगी, जो याद नहीं कर पाओगे, उन चीज़ों को मैं बताऊंगा अच्छे से। लेकिन आपको पढ़ाई अपने से करनी होगी। आप telegram पे भेज देना मुझे, मैं एक से दो दिनों के अंदर नहीं बता दिया, नहीं उसका सोल्यूशन दे दिया तो फिर करना। कोई भी स्टूडेंट हो, बहुत से स्टूडेंट मुझे भेजे भी हैं। एक स्टूडेंट थी, उन्होंने मुझे भेजा था, अगर वो सुन रही तो जरूर कमेंट करना। उन्होंने मुझे भेजा था प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन, फलन इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री फंक्शन के कुछ क्वेश्चन थे, मैंने उनका सोल्यूशन एक दिन के अंदर डलवा दिया था। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका मैं एक दिन के अंदर डलवा दे रहा हूँ। आपको कोई भी समस्या आ रही है मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है, लेकिन आपको मेरे साथ कोऑपरेशन करके पढ़ाई करना है। आप किसी बैच के चक्कर में मत पढ़ना, बैच के चक्कर में पढ़ोगे फिर पछताओगे, लास्ट में आके पछताओगे, क्योंकि आपका टाइम नुकसान हो जाएगा, पैसे तो जाएंगे, टाइम भी चला जाएगा। यही टाइम है आपको पढ़ाई करने का, लेकिन यही टाइम उन लोगों के लिए भी है पैसा कमाने का। मैं भी चाहता कोई बैच दे देता था आपको, आप लोग लेते भी, लेकिन दिक्कत आती, समस्या आती है आपको तैयारी करने में। बाकी आपकी मर्जी, आपका पैसा, आपका टाइम, आपका बोर्ड, मैं कुछ नहीं करने वाला हूँ। आपको अगर लगता है जुड़ से पढ़ने, जुड़ कर पढ़ने से फायदा हो रहा है तो जुड़ कर पढ़िए। देखिए दस दिन पढ़ाई करके, मैं केवल दस दिन मांग रहा हूँ, दस दिन केवल आप पढ़ाई कीजिए डीपीपी के साथ, आपको लगेगा दस दिन में आप सौ क्वेश्चन करोगे, सौ क्वेश्चन करते ही आपको लगेगा सभी क्वेश्चन आपको आ रहे हैं, याद हो रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है। आपको टेंशन नहीं लेना है, स्ट्रेस छोड़कर पढ़ाई करनी है, बाकी आपकी मर्जी। तो कितने स्टूडेंट हैं जो जुड़कर पढ़ाई करने के लिए तैयार हैं? और हिंदी इंग्लिश की भी मैं तैयारी कराऊंगा। हिंदी इंग्लिश में सबसे पहले हम जीवन परिचय वगैरह लेकर आ रहे हैं और एक एक चीज़ों को कंप्लीट कराते हुए चलूंगा। कैसे पेपर में लिखना है, जैसे आपका ये डेरिवेशन है तो उस डेरिवेशन को कैसे पेपर में लिखना है, जीवन परिचय तो उसको कैसे पेपर में लिखना है, प्रेजेंटेशन कैसे करना है, इन चीज़ों को कंप्लीट कराते हुए चलूंगा। तो कितने स्टूडेंट करने के लिए तैयार हैं, मेहनत करने के लिए तैयार हैं, पूरी जान लगाकर तैयारी, जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी लोग मोटिवेट रहिए और पूरी की पूरी ताकत अपने स्टडी पर लगाइए और जितना अधिक से अधिक आप लोग टेस्ट दे सकते हो, जितना अधिक से अधिक आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो, उतना प्रैक्टिस कीजिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। आप लोग दिन भर में दस दस क्वेश्चन नहीं याद कर सकते हो तो क्या याद कर सकते हो? दस क्वेश्चन चौबीस घंटा सभी सब्जेक्ट के दस दस क्वेश्चन नहीं तैयार कर सकते हो तो क्या कर सकते हो? क्या पढ़ोगे आप लोग बताओ? देखो, चींटी का चाल चलो, तैयारी अच्छी हो जाएगी, ये बात जानना आप लोग, लेकिन मेहनत करना तभी कुछ भी हो सकता है, पूरी संभव है। आप नाइन्टी प्लस परसेंट भी ला सकते हो, लेकिन मेहनत से, और मेहनत सही तरीके से होना चाहिए, मेहनत गलत डायरेक्शन में नहीं होना चाहिए, मेहनत आपको सही डायरेक्शन में होना चाहिए। डिसाइड करता कि आपका दिशा क्या है मेहनत की। अगर मेहनत सही दिशा में करोगे तो बहुत ही अच्छा परसेंटेज आ जाएगा। तो कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो जुड़कर अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हैं, जरूर कमेंट कर देना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हम आपको पूरी तरह से तन मन धन से फ्री में पढ़ाएंगे, जो भी मेरे से हो सकेगा, जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होगा, आप लोगों का टेस्ट वगैरह सब कुछ लेंगे। आप लोग बस जुड़कर इसी तरह से पढ़ाई करते रहिए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।